हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel N T A U C NET J R F environmental science में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 18 world famous biosphere reserves in India. तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। सो भारत में कुल जो आपके biosphere Reserves हैं वो है उनकी संख्या 18, यानी कि 18 biosphere Reserves. सो फ्रेंड्स, उनको डिस्कस करने से पहले हमें ये समझना होगा कि biosphere Reserves होता क्या है। सो biosphere रिजर्व एक ऐसा एरिया होता है जहाँ पर आपका नंबर ऑफ जो आपकी flora and fauna वहाँ एग्जिस्ट करते हैं, उस एरिया में रहते हैं। यानी कि वी कैन से दैट कि नंबर ऑफ इंडिजीनियस जो आपके प्लांट स्पीसीज और एनिमल स्पीसीज हैं उस पर्टिकुलर एरिया में पाई जाती हैं। ओके, सो अगर हम बात करें तो biosphere रिजर्व अगर हम कंपेयर करें तो अदर रिजर्व जैसे कि आपका national park है या फिर वाइल्ड लाइफ sanctuary, तो उससे उसकी तुलना में ये काफ़ी बड़ा होता है। और यहाँ पर biosphere रिजर्व में आपकी जो वेरियस उसमें जोन्स हैं जहाँ पर कह सकते हैं कि ह्यूमन इंटरफेरेंस या कह सकते हैं जो ह्यूमन जो एक्टिविटी है कुछ जोन्स में अलाउ होती है। जैसे कि अगर हम buffer जोन की बात करें तो biosphere में क्या होता है, biosphere की अगर हम ऐसे स्ट्रक्चर देखें तो biosphere इसी टाइप का होता है, जहाँ पर ये जो आपका है ये buffer जोन है और ये आपका है कोर जोन। तो कोर जोन में यहाँ पे जो है ह्यूमन एक्टिविटी अलाउ नहीं होती, लेकिन buffer जोन में जो है कल्टीवेशन या फिर यहाँ पर कह सकते हैं ग्रेजिंग यहाँ पे अलाउ होती है। ठीक है, तो buffer जोन में आपका ह्यूमन एक्टिविटी अलाउ है, लेकिन कोर जोन में अलाउ नहीं होता। यही स्ट्रक्चर होता है आपके biosphere रिजर्व का। सो जनरली अगर हम बात करें तो भारत में कुल आपके 18 biosphere Reserves हैं, जिनकी अगर हम लिस्ट को अगर देखें तो सबसे पहला जो आपका biosphere रिजर्व है वो है आपका कोल्ड डेजर्ट, जो कि हिमाचल प्रदेश में है। दूसरा आपका biosphere रिजर्व नंदा देवी, जो कि आपके उत्तराखंड में है। और आपका तीसरा है आपका कंचनजंगा, जो कि सिक्किम में है। और आपका दिहांग दिबांग, जो कि आपका अरुणाचल प्रदेश में है। मानस, जो कि असम में है। और आपका डिब्रू सैखोवा, ये भी आपका असम में है। नौकरेक, ये है आपका मेघालय में। और पन्ना, जो कि मध्य प्रदेश, और पंचमढ़ी भी जो आपका क्या है, ये दोनों के दोनों मध्य प्रदेश में है। एज वेल एज नेक्स्ट जो आपका है अचानकमार अमरकंटक, ये मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, ये दोनों ही रीजन में फैला हुआ है। उसी के साथ साथ आपका कच्छ की अगर बात करें तो कच्छ आपका गुजरात में है और सिमलीपल ये आपके उड़ीसा में है। और सुंदरबन की बात करें तो सुंदरबन आपके वेस्ट बंगाल में। और आपका जो biosphere रिजर्व नंबर 14 जो है आपका, तो ये शेषाचलम ये आपका है आपका आंध्र प्रदेश में। हो सकता है मेरा प्रोनाउंसिएशन यहाँ गड़बड़ हो, बट आप देख लीजिएगा। उसके बाद आपका है biosphere रिजर्व नंबर 15, जो कि आपका अगस्त्य मलाई कर्नाटका, तमिलनाडु और केरला तक ये फैला हुआ है। फिर आपका है नीलगिरी, जो कि तमिलनाडु और केरला ये दोनों ही राज्यों में फैला हुआ है। और ये नीलगिरी जो है ना, ये आपका फर्स्ट था, it was the first biosphere reserve जो कि आपका इंक्लूड किया गया था किसमें? तो वो था आपका man and the biosphere programme. So अब ये मैन एंड biosphere programmes क्या है फ्रेंड्स, ये भी आपको मैं बता दूं। सो आपका जो biosphere reserve का जो कॉन्सेप्ट है वो आपका मैन एंड biosphere Programme के द्वारा, मतलब कि इस प्रोग्राम के अंतर्गत रखा गया। और ये क्या था? तो ये एक आपका इंटर गवर्नमेंटल साइंटिफिक प्रोग्राम था जो कि 1971 में यूनेस्को के द्वारा लॉन्च किया गया था। अब ये यूनेस्को क्या है? तो यूनेस्को मतलब कि United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. और इस प्रोग्राम का उद्देश्य क्या था? तो इस प्रोग्राम का जो उद्देश्य था वो उद्देश्य था इस्टेब्लिश करना एक scientific basis for improvement of relationship between people and their environment. Okay, so Nilgiri जो था आपका biosphere reserve, ये फर्स्ट आपका biosphere reserve था जिसको इस MAB Programme के अंतर्गत इंक्लूड किया गया था। ओके, अब है आपका नेक्स्ट गल्फ ऑफ मन्नार जो कि आपका है तमिलनाडु में, और आपका ग्रेट निकोबार जो कि आपके अंडमान और निकोबार आइलैंड में है। तो ये हैं आपके भारत के कुल 18 biosphere reserves. और अभी के लिए अगर हम बात करें तो जो अवेलेबल डेटा है उसके अनुसार 2019 में जो टोटल मेंबरशिप थी biosphere reserves की पूरी दुनिया के लगभग 122 देशों से, वो है आपकी 686 यानी कि 686 biosphere reserves आपके मेंबर यानी कि रजिस्टर्ड हैं। और जिसमें से आपका 20 आपका जो biosphere reserve है वो बाउंड ट्रांस बाउंड्री साइट्स का है। ओके, जो कि ये पूरे आ, कह सकते हैं कि रीजन में दुनिया भर में ये फैले हुए हैं। तो चलिए वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और आपका अगर कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या किसी और टॉपिक पे जो उस पर अगर वीडियो बनाना हो तो आप मुझे सजेस्ट कर सकते हो। Okay, thank you once again.